इस देश का चुनाव आयोग शायद कुछ भी एक्शन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं और उनके कुकर्मों पर नहीं लेगा। आज एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जहां कलकत्ता हाई कोर्ट ने भारतीय जनता पार्टी के विज्ञापन के ऊपर अगले आदेश तक रोक लगा दी है। मामला तृणमूल कांग्रेस को लेकर था। भारतीय जनता पार्टी विपक्षों के ऊपर किस तरीके से हमला बोलती है, इनके भाषणों से आराम से प्रतीत हो जाता है। मटन, मछली, मंगलसूत्र, यानी कि एक तो धर्म के आधार पर हमला बोलना, सनातन विरोधी दिखाना और दूसरा भ्रष्टाचार का सारा का सारा मटका विपक्ष के ऊपर ही फोड़ना। ये दोनों काम भारतीय जनता पार्टी ने तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ किए थे। और आज मामला जब हाई कोर्ट पहुंचा तो हाई कोर्ट ने भारतीय जनता पार्टी को झटका तो दिया ही, साथ चुनाव आयोग को भी फटकार लगाते हुए कहा कि आप अपनी ड्यूटी निभाने में पूरी तरीके से विफल रहे हैं, घोर विफल रहे हैं। ये कलकत्ता हाई कोर्ट के जस्टिस भट्टाचार्य की टिप्पणी है। मैं बताना चाहूँगा कि आजकल बार बार अपील की जा रही है विपक्षी नेताओं के द्वारा भी, नागरिकों के द्वारा भी, कि आचार संहिता का उल्लंघन खुलेआम हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी के नेता तमाम सीमाओं को लांघ रहा है, चुनाव आयोग आप उठिए। राजस्थान के बांसवाड़ा में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा भाषण दिए गए थे, किस तरीके से कहा गया था कि अगर कांग्रेस आती है तो वह देश के संसाधनों को, हमारे माताओं बहनों के सोने को ज़्यादा बच्चे वालों घुसपैठियों में बांट देंगे। डरा रहे थे देश की जनता को। योगी आदित्यनाथ जी क्या कहते हैं कि अगर कांग्रेस आ गई तो वो सबको अपनी इच्छा अनुसार खाने की छूट देगी, मतलब गोकशी कराएंगी। पंद्रह परसेंट बजट का कांग्रेस वाले मुसलमानों के ऊपर खर्च करना चाहते थे। दक्षिण में जाकर सनातन को बदनाम करते हैं। ऐसी झूठे विज्ञापन के ऊपर और तमाम ऐसी बातों के ऊपर आज कलकत्ता हाई कोर्ट ने कहा है कि असत्यापित चीज़ों को सामने रखना नागरिकों के निष्पक्ष चुनाव का हनन है और चुनाव आयोग आपको समयबद्ध तरीके से कार्रवाई करनी चाहिए थी। हमें मजबूर होकर स्टे देना पड़ रहा है, मजबूर होकर हमें भारतीय जनता पार्टी के विज्ञापन के ऊपर रोक लगानी पड़ रही है और अगले आदेश तक बीजेपी तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ अपमानजनक विज्ञापन नहीं चला सकती। पूरी तरीके से अपमानजनक चीज़ें करके ये विपक्ष को बदनाम करते हैं, उसके ऊपर रोक लगा दी गई है। चुनाव आयोग ने देखी नहीं किया कुछ भी। मामला कलकत्ता हाई कोर्ट में गया, समय लगा होगा लिस्टिंग में भी, सुनवाई हुई होगी और वहाँ से आज नतीजे आ रहे हैं। और नतीजे आने के साथ साथ कलकत्ता हाई कोर्ट के जस्टिस भट्टाचार्य ने एक और बड़ी बात कही कि जब चुनाव ख़त्म ही हो जाएंगे उसके बाद चुनाव आयोग महाशय आपके एक्शन लेने का मतलब ही क्या रह जाएगा। यही बात तो हर बार हम कहते हैं।
यही बात कहते हैं कि बार बार नफरत परोसी जा रही है, चुनाव आयोग को शिकायतें की जा रही हैं, लेकिन सरेआम नौटंकी चल रही है। ऐसा लग रहा है कि भाजपाइयों को खुली छूट दे रखी है कि जिस तरीके से तुम वोटों को भुना सकते हो, चुनाव को जिस एंगल से मोड़कर अपने पक्ष में ला सकते हो लाओ, हम कुछ नहीं कहेंगे। नवनीत राणा ने पंद्रह सेकंड का समय दिया था ना, नवनीत राणा ने ही कहा था कि जय श्री राम नहीं कहने वाले पाकिस्तान चले जाओ, यहाँ रहना होगा हिंदुस्तान में जय श्री राम कहना होगा। उन्होंने तीसरी बार इस बात को रिपीट कर दिया है कि पंद्रह सेकंड दे दो, हमें पंद्रह मिनट की ज़रूरत नहीं है, हिंदू राष्ट्र का बोर्ड उठाती हैं। मुस्लिम महिलाओं के बुरके को उठाकर बीजेपी की प्रत्याशी वोटर आईडी और आधार कार्ड चेक करती है। गृह मंत्री अमित शाह मुसलमानों को लेकर रोज बयानात देते हैं। आज भी हरियाणा में मुसलमानों को लेकर अनाप शनाप इन्होंने बोला है। विपक्ष को बदनाम करने में इतनी सी भी रत्ती भर भी कोशिश नहीं कर रहे हैं। मुख्य मुद्दा धर्म और राष्ट्रवाद, और दोनों झूठे। जिन मुद्दों के ऊपर आज माननीय जज साहब ने, कलकत्ता हाई कोर्ट के भट्टाचार्य साहब ने टिप्पणी की है कि तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ जो अभियान चलाए गए थे, जो एड्स चलाई गई थी बीजेपी के द्वारा, वो दो प्रकार की थी। पहली तो टीएमसी को सनातन विरोधी दिखाया गया था और दूसरी टीएमसी तृणमूल कांग्रेस को, ममता बनर्जी वाली पार्टी को भ्रष्टाचारियों का सरगना बताया था। इन दोनों विज्ञापनों को अपमानजनक करार देते हुए इन दोनों विज्ञापनों को तृणमूल कांग्रेस पार्टी और उसके नेताओं के अधिकारों का उल्लंघन बताते हुए पूरे देश के आम नागरिकों के निष्पक्ष चुनाव के अधिकार का हनन बताते हुए फटकार लगाई और चुनाव आयोग को कहा कि आप पूरी तरीके से फेल हो चुके हैं, आपको एक्शन लेना चाहिए था, ये नौबत आनी ही नहीं चाहिए थी कि ये मैटर कोर्ट में आ रहा है, आप क्या कर रहे थे, जवाब दीजिए। और साथ ही भारतीय जनता पार्टी के इस तरह के विज्ञापनों के ऊपर आगे तक रोक लगा दी गई है। लेकिन मुझे बताइए, क्या चुनाव आयोग सुधरेगा? क्या पीएम मोदी के बयान के ऊपर कुछ उफ किया इन्होंने? दिल्ली हाई कोर्ट ने भाई साहब पुलिस से जवाब मांगा है कि आपने प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा जो बयान दिया गया था राजस्थान के बांसवाड़ा में कि कांग्रेस की सरकार आती है तो हमारे महिलाओं के सोने की जड़ती करके ये ज़्यादा बच्चों वाले घुसपैठी और मुसलमानों में बांट देंगे, इसके ऊपर क्या एक्शन लिया? कोर्ट जवाब मांग रहा है। सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि भाई साहब चुनाव आयोग हमें बताइए कि 48 घंटे के अंदर आपने सारे आंकड़े मत प्रतिशत कितने हैं उसके जारी क्यों नहीं किए? ये सुप्रीम कोर्ट मांग रहा है, दिल्ली हाई कोर्ट मांग रहा है और कलकत्ता हाई कोर्ट से ये टिप्पणी आ रही है। लेकिन हर रोज़ आज भी गृह मंत्री अमित शाह, योगी जी, प्रधानमंत्री मोदी जी, इनके भाषण भारतीय जनता पार्टी की यूट्यूब चैनल पर जाकर सुन लीजिए, कितनी नफरत और झूठ मिलेगी। और उनमें ये दो चीज़ें जो आज पॉइंट आउट की गई है, जिनके चलते रोक लगाई गई है, विपक्ष को भ्रष्टाचार का सरगना बताना और सनातन विरोधी बताना, ये दो ही तो चीज़ें होती हैं।
कांग्रेस आ गई तो भैंस छीन लेगी, कांग्रेस आ गई तो ज़मीन बंटवा लेगी, कांग्रेस आ गई तो हिंदू धर्म खतरे में आ जाएगा, कांग्रेस आ गई तो मुसलमानों को गोकशी की खुली छूट दी जाएगी। क्या चीज़ें हैं ये? ये भ्रष्टाचार का सरगना बताना और सनातन विरोधी बताने की ही तो कोशिशें हैं और ऐसी ऐड चलाई जा रही है। ऐड में दिखाया जा रहा है कि देखिए S C S T O B C के रिजर्वेशन को कांग्रेस छीनकर मुसलमानों में बांट देंगे, हम आएँगे तो मुस्लिम आरक्षण को ख़त्म कर देंगे। इनके साथ ही जो इनके साथ चुनाव लड़ रहे हैं चंद्रबाबू नायडू जी, वो कहते हैं कि हम तो इस आरक्षण के पक्ष में हैं, हम हज यात्रा में हम एक लाख रुपए देंगे। जेडीएस वाले गर्व कर रहे हैं इस बात के ऊपर कि हमने चार परसेंट आरक्षण मुसलमानों को कर्नाटक में दिया। <laughs> लेकिन खुलेआम झूठ और नफरत का बोलबाला है। चुनाव आयोग मुख पर टेप लगाकर सोया हुआ है, कोई मतलब नहीं है उसे। मैं तो चाहता हूं कि माननीय सुप्रीम कोर्ट को, चुनाव आयोग के मुख्य आयुक्त को राजीव कुमार को और जो दोनों हैं उनको कटघरे में बुलाइए और बेनकाब कीजिए तुरंत तत्काल प्रभाव से। दो चरण के और मतदान बाकी, उससे पहले ही कटघरे में बुलाकर जवाब मांगिए इनसे। जिस तरह अनिल मसीह से हाथ जुड़वाए थे ना और उनको बेनकाब किया था और वह व्यक्ति लिखित में माफ़ी मांग चुका है कि मुझसे गलती हो गई, मैंने गड़बड़ी की थी। ऐसे ही इन्हीं चुनाव आयुक्तों को कटघरे में खड़े करके माननीय सुप्रीम कोर्ट सीजीआई चंद्रचूड़ साहब इस देश के लोकतंत्र को बचा लीजिए। चंद्रचूड़ साहब की ही तो टिप्पणी है ना कि हम इस देश के लोकतंत्र की ऐसी हत्या नहीं होने देंगे। चंडीगढ़ के मेयर चुनाव में जो घपला हुआ था अनिल मसीह के द्वारा, उसी के ऊपर तो टिप्पणी की गई थी। उसी तरह एक बार फिर से चुनाव आयोग को सख्त करने की ज़रूरत है चंद्रचूड़ साहब के द्वारा, माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। पूरे देश लेवल पर डिसीजन होना चाहिए, अकेला तृणमूल कांग्रेस के ऊपर है नहीं, अकेला हाई कोर्ट से नहीं, हिसाब होना चाहिए। और हिसाब होगा तो जिन जिन मुद्दों को उठाए गए हैं और जब मैटर कोर्ट में जाएगा और आचार संहिता के कानून पढ़े जाएंगे तो भाजपाइयों के द्वारा दिए गए भाषण और जिस तरीके से ऐसे ही भाषणों और नफरत के चलते अतीत में कई सांसदों को उनके पद से बर्खास्त किया जा चुका है, वैसा ही एक्शन इन भाजपाइयों के ऊपर भी होना चाहिए, ताकि पता लगे कि इस देश में लोकतंत्र जीवित है, ताकि पता लगे कि हाँ चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के लिए सीजीआई साहब का होना जरूरी है। भाजपाइयों ने मनमाने ढंग से सीजीआई साहब को मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त करने के पैनल से बाहर किया था। इस देश की जनता उस समय पर आंख मूंदे बैठी थी, लेकिन देख रही थी, सुन रही थी कि इस देश में हो क्या रहा है। उसी समय पर पता चल गया था भाजपाइयों का चाल चरित्र चेहरा क्या है। इसी चुनाव से पहले धरातल की असल रिपोर्ट दिखाने की जो कोशिशें करते हैं स्वतंत्र पत्रकार, उनको दबाने के लिए एक कानून लाया गया था कि हम ही बताएंगे कि कौन सी फेक न्यूज़ है, और जो फेक न्यूज़ हम करार दे देंगे उसको सभी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के संचालक जो हैं यूट्यूब, फेसबुक, इनको डाउन करना होगा। अभी हम ईवीएम को लेकर कोई खबर बना देते हैं तो यूट्यूब उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा देते हैं मोनेटाइजेशन का, यानी कि उससे कोई भी अर्निंग नहीं होगी, और अर्निंग नहीं होने का मतलब वो कम लोगों तक पहुंच पाती है, रीच उसकी लिमिटेड कर दी जाती है। यानी कि ईवीएम के ऊपर हम कुछ नहीं बोल सकते। अगर ईवीएम लफ्ज़ भी हमने बोला वीडियो में तो ही येलो निशान आ जाएगा, उसकी रीच लिमिटेड हो जाएगी, कुछ लोगों तक ही वो पहुंचेगी। ये नौबत तो आज के दिन ऑलरेडी आ चुकी है और ये क्या क्या करना चाहते थे आपके सामने सारी चीज़ें हम लोगों को बताई है। तो एक साथ सुप्रीम कोर्ट का आना चाहिए और असली मुर्गे हैं ना, उनको पकड़कर दिखाओ कि इस देश के लोकतंत्र में और संविधान में कितनी ताकत है। इन सब के जिन्होंने धर्म के आधार पर और झूठे प्रचार के आधार पर वोट मांगे, सबका, चाहे पक्ष के हों या विपक्ष हो, सबका चुनाव रद्द करके दोबारा कराए जाने चाहिए। तभी पता लगेगा तानाशाहों को इस देश का लोकतंत्र खून की नदियां बहाकर मिला है, ऐसे नहीं मिला अंग्रेज़ों के तलवे चाटने से। ना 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 ना, तोप के आगे खड़े होकर हमारे स्वतंत्रता सेना ने अपने आप को उड़ा दिया, हंसते हंसते फांसी के तख्ते को चूम लिया। इसको ऐसे ही बर्बाद न होने दे इस देश का सुप्रीम कोर्ट। नमस्कार।